तो दोस्तो मूली का ये रेसिपि आप ज़रूर एक बार देख लिजिए सबसे अलग है और एकदम आसान तरीका से त्यार हुआ है कोई भी पेहचार नहीं पाएगा आप इसे मूली से त्यार किया है तो पहले तो मूली का छिलका को मैंने उतार लिया था अभी मैं इसे इस त कटा करने का ज़रूरत नहीं इस तरह से बड़ा बड़ा पीशस में में ये मूली को कट कर लूंगी अब तो कपने मूली से बहुत कुछ आइटम वना चुकी होगी एक बार ये अलग तरीका से मूली का रेसिपि त्यार कीजिया ना तो देखिए इस तरह से पीशस में सब म मूली को डाल दोंगी और इसे उलट पुलट करके चान लोंगी लोटू मिडियों फ्लेम पर ही हाम इसे चानेंगे ताकि मूली में बहुत सारा पानी है यह थड़ा सा स्मूध होने के लिए टाइम लेगेगा तो इसी समय में हम दुछरा प्रिपेरेशन रेडी कर लेंगे यह देखिए यह है मूंग डाल मैंने एक मुठी करीब लिया था मूंग डाल सिर्फ एक मुठी लिया था इसे मैं पानी में दो तिन घंटा पहले भीगा कर रखा था तो तो इसलिए यह थड़ा सा ज्यादा नजर आ रहा है अभी मैंने इसमें लोंगी एक इंच करीब आद्रक और दो ग्रीन चिली इसे लेकर ग्राइंडिंग कर लूँगी बहुती बढ़िया से तो यह हो गया ग्राइंड इसे एक साइड कर दूँगी अभी चलते हैं मूली के तरफ यहां पर देखिए मूली हमारा बहुती बढ़िया से सुने रह हो गया है और यह देखिए यह आच चल जाएगा आपको मेरा रेसी प्याच चाल लेगा की नहीं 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 दाव डिसलाइक भी कर सकती है जोड ये एक कर दीजियाना जरूर तो मुली को तो मैंने छान लिया और एक कढ़ाई लिया ये कढ़ाई में मैंने पहले लूंगी तो चामच करीब सरीश का तेल मुली क तीन चीज मैंने पहले नियाना ये तीन चीज करी में बहlaşी कि ब्लोटब और संध्या पनाएगया मैं मुली करें देल मैं प्याज को अभी मैंने गःन फेली द्शी नहीं ही लिए सब्लवत ज़ुदो यहाज साथ मेंने ही गेको यहाज कर दूगी आज कर दूगी आज का दूगी मैंने पहले आपको बताये था बहुत ही टेस्टी करने के बाद में जो मूंग डलो से त्यार हो जाएगा एकल अलक तरीक नेगा तो यह सब मसला को मिक्स करने के बाद मैं जो मॊंगडाल का पेश्ट त्यार करका था ठालक को तार्म डाल लूँंगी गारी windows लू Dw करके low to medium flame पर इसे ढखकन रेकर छोड़ दोंगी और बीज बीज में इसे चेक करना भी चाहिए इसी समय पे हम और एक प्रिपेरेशन कर लेंगे अभी हम जो मूली को छान कर रखा था ना ये थंडा हो चुकिये मैंने इस तरह से मेसर लिया है ये मेसर की मदद से इसे आच्छ का पाउडर हाप चामच भुना हुआ जीरा का पाउडर हाप चामच धन्या का पाउडर और कुछ साथ में धन्या का पत्या भी लिया है और ये देखिए ये च्छटा स्पून में ना मैंने तीन स्पून लोंगी बैसन और ये च्छटा स्पून में मैंने दो स्पून यह सबी को मिक्स कर दिया है अभी देखिए बहुत ही बढ़िया से बाइनिंग हो चुकी है इस तरह से हाथ में मुठी बांद रहा है इस तरह से गल मल से बड़ा साइट से में त्यार कर लोंगी यह बढ़ा कना मैंने पेन में बहुत ही कौम तेल लेकर इसे उलट पुलोट कर के सोने हैरा करके निकाल लोंगी ढकान देना का जरुद नहीं बस मीडियम और हाइप लेंपर इसे उलट पुलट करके सुने हैरा करके चान लेंगे क्योंकि मुली को पहले तो मैंने चान लिया था यह तो बिलकुल बोयल हो चुकी है ना मुली बहुत शारा लग को पसंद क्योंकि मुली खाने में थ्वड़ा सा कॉड़वी लेगती है तो पहले जो मुली को मैंने चान लिया ना मुली बिलकुल वी कटवी नहीं लेगेगा और अभी में इसे इस तरह से थ्वड़ा सा सुजी और जो बेसंद देकर यह जो बरा साइस से त्यार कर लिया कोई पहच इतना भी है इस तरह से त्यार कर लूँगी अभी हम यह मूंग डाल का कोड़ी को चेक कर लेंगे यह देखिए मूंग डाल का कोड़ी बहुती बढ़िया से गाढ़ा हो चुक है मैंने पहले आपको बताया था ना तो इसलिए मैंने थड़ा सा जादा पानी लिया था तो अभ लाइक और सब्सक्राइब करके सपट कीजिए तो अभी देखिया यह आच्छी तरह से कुट गया है तो यह तड़का प्यान में मैंने सरीज का तेल लिया है थड़ा सा जीरा और कैसरी में थी और यह जो लेसुन इसे मिक्स कर दूंगी और थड़ा सा हिंग भी मैंने लास्ट में लिया है लास्ट में थड़ा सा हिंग लने से इसका संधापन बहुत भी बढ़िया आती है इसे अब ही बहुत जल्दी लेकर घ्री में मिक्स कर दूंगी यह जो लेसुन का तरका ना यह मूंघ डाल का कड़ी जबर्दस टेस्ट देगा तड़का पेर में मी सब्सक्राइब लगा था इसे वी ये कड़ी के साथ मिक्स करके डाल दिया है तो त्यार हो गया हमारा कड़ी लास्ट में कुछ धन्या का पत्या और कुछ में ने भूणा हुए जीरा का पावडर लिया है ये मुंग डाल का कड के साथ जो मुली का बोरा है ना यह जो मिक्स हो जाएगा इसका टेस्ट अलग तरीका से आएगा आप इस तरह से मुंडार और मुली से लेकर कोड़ी को त्यार कीजिए और मुझे कमेट करके बताए आपको कैसा लेगा सब का पसंद होगा बहुत ही अच्छा बनेगा तो मिलत एपड़ी एक नया इडिया कि सब्तुक कि लेगा और एं थैसा बत्तुक कि ले भाई एं टेकर